तो इतना व्यवधान हुआ कि कुछ समझ में नहीं आ रहा है। इसी क्रम में हम आगे बढ़ते हैं। अगर यह वचन भंग होता है तो अपयश की प्राप्ति होती है, जो करोड़ों मृत्यु के समान भीषण संताप देने वाली है। राजधर्म का यह संकल्प राजनय का महत् संकल्प है, जो वचन से, प्रतिज्ञा से, अनुबंध या संधि से जुड़ा हुआ है। जिसमें स्वार्थ नहीं, परमार्थ काम्य है, राजधर्म की एक अहम संहिता राम द्वारा ही प्रस्तावित है, जो है चित्रकूट में भरत को समझाने के क्रम में देते हैं। वे भरत को देश, कुटुंब, कोष और परिवार आदि की जिम्मेवारी गुरु वशिष्ठ को सौंपकर गुरु माताओं और मंत्रियों की शिक्षा मानकर पृथ्वी, प्रजा और राजधानी का पालन करने को कहते हैं। यह पालन ही असल राजधर्म है, राजनय है और राजा के अच्छे बुरे की पहचान है। तुम मुनि मातु सचिव सिखमानी, पाले हो पोह में प्रजा रचदानी। पर यह पालना कोई सामान्य राजधर्म नहीं है, उसके लिए समता भाव चाहिए। ऊंच नीच, छोटा बड़ा जात कुजात के भेद से परे होकर ऐसा पालना जैसा मुख करता है, वो खाने पीने को एक अकेला होता है, परंतु विवेक पूर्वक शरीर के सभी अंगों को पालता है, उनका बराबर भाव से पोषण करता है। यानी राजा को मुख के समान मुखिया होना चाहिए, अगर वह ऐसा नहीं होता तो राजधर्म का पालन नहीं करता। मुखिया मुख सो चाहिए खान पान कहूँ एक, पालई पोषई सकल अंग, तुलसी सहित विवेक। राम भरत को समझाते हुए कहते हैं कि राजधर्म का सार बस इतना ही है, जैसे मन के भीतर मनो, मनोरथ छिपा रहता है। राजधर्म सर्वस एतनोई, जिमि मन माह मनोरथ गोई। पर मन के भीतर जो छुपा हुआ मनोरथ है वह क्या है? वह यही कि उसकी प्रजा का किसी भी प्रकार अहित न हो। मुखिया का मुख के समान रहते मन में सदा यही मनोरथ हो कि राजा सबको एक भाव से देखे, सबकी उम्मीदों पर खरा उतरे और सर्वदा उसमें सबके प्रति कुछ शुभ, कुछ मंगल और कुछ हितकारी कार्य कर सकने की सक्रिय इच्छा बलवती रहे। इस राजधर्म की एक नीति धैर्य धारण करने की है। आपदा या संकट काल में विवेक रखना और धीरज बनाए रखना आवश्यक है, नहीं तो समूचा राज्य डूब जाता है। राजा चूँकि परिवार का मुखिया होता है, इसलिए प्रजा या समस्त राज्य ही उसका परिवार है। राम वनगमन के बाद कौशल्या की दशरथ को दी गई यह सीख राजधर्म में धैर्य की आवश्यकता निरूपित करती है।
धीरज धरियत पाय पारू, नाहित बूढ़ी ही सब परिवारू। तुलसीदास ने चित्रकूट में राम के निवास को एक अच्छे राज्य के रूपक में बांधा, जो राजनय और राजधर्म के लिए अर्हताएँ निर्धारित करने की तरह है। वह एक श्रेष्ठ राजा का गुण ही है। वे विवेक विवेक को राजा कहते हैं तो वैरागी को मंत्री। यम यम यानी अहिंसा, सत्य, अस्तेय, ब्रह्मचर्य और अपरिग्रह तथा नियम, शौच, संतोष, तप, स्वाध्याय और भक्ति यानी श्रद्धा, ये सब योद्धा हैं। पर्वत यानी स्थिरता राजधानी है तो शांति और सुबुद्धि दो सुंदर और पवित्र रानियाँ हैं। वह श्रेष्ठ राजा राज्य के सभी अंगों से पूर्ण है। तुलसीदास राज्य को सात अंगों में बांटते हैं। स्वामी, अमात्य, सुहृद, कोष, राष्ट्र, दुर्ग और सेना। सदियों के गुजरने के बाद और प्रजातांत्रिक व्यवस्था के लागू होने के बाद भी हम जिस लोक कल्याणकारी राज्य के स्वप्न देखते हैं, उसमें इस सर्वतोमुखी राज्य परिकल्पना और शासक के गुणों की संहिता देखकर चकित ही हो सकते हैं। राम बास बन संपत्ति भ्राजा, सुखी प्रजा जन उपाय सुराजा, सचिव विराग विवेक नरेशु, विपिन सुहा, सुहावन पावन देशु। पट जम नियम शैल रजधानी, शांति सुमति सुचि सुंदर रानी, सकल अंग संपन्न सुराऊ, राम चरण आश्रित चित चाऊ। कैसे प्रजा ऐसे सर्वगुण राजा को पाकर सुराज न पाएगी, और कैसे उसे न लगेगा कि वह स्वयं ही शासन कर रही है। यहाँ सहज ही महात्मा गांधी की याद आ सकती है, जिनका सारा संघर्ष ही सुराज के लिए था। वह यही सुराज चाहते थे जिसमें प्रजा को स्वयं लगने लगे कि वही शासक है जो शासन कर रही है, पर उसके लिए जिस राजधर्म की आवश्यकता थी वह न पाया जा सका और न उस पर चलने की क्षमता अर्जित की जा सकी। फलतः वह सुराज आज भी हमारे लिए स्वप्न ही बना हुआ है। तुलसीदास के मानस को इस राजनयिक दृष्टि से देखने की आवश्यकता है, क्योंकि उनकी विलक्षण लोक दृष्टि अपने समय से बहुत आगे की चीज़ थी और अनेक व्यवस्थाओं के अध्ययन तथा उसके मंथन से अर्जित की गई थी। राज्य संरचना, विधायी व्यवस्था और राजनीतिक अवधारणाओं के संदर्भ में जब हम तुलसीदास की इन संहिताओं का परीक्षण करते हैं, तब उनके महत्व और प्रासंगिकता के अहम सूत्रों को समझ पाते हैं। यह देखकर विस्मय होता है, पर सच है कि रावण की बहन शूर्पणखा खरदूषण के निधन के बाद कुपित भाव से रावण के दरबार में आकर उसे खरा खोटा सुनाती है।
नाक कान से रक्त बह रहा है, वह दैहिक कष्ट में भी है, पर रावण को फटकार लगाने से वह नहीं चूकती। यद्यपि उसकी कही हुई बातें निजी स्वार्थ के लिए हैं और रावण में प्रतिशोध की भावना जगाने के लिए, पर वह जो कहती है, वह राजधर्म के नीति वचन है। वह कहती है कि तुमने देश और खजाने की सुधि ही भुला दी है और तुम मदिरा पीकर दिन रात सोए ही रहते हो और चिंता ही नहीं कि तुम्हारे सिर पर शत्रु खड़ा है। बोली बचन क्रोध करी भारी, देश कोस के सुरति विसारी, कर सिपान सोवसि दिन राती, सुधि नहीं तब सिर पर आराती। इसके बाद जो वह कहती है, वह तुलसीदास का राजधर्म है, जो प्रत्येक राजा के लिए नीति वचन है। वह कहती है, नीति के बिना राज्य और धर्म के बिना धन प्राप्त करने से, भगवान को समर्पण किए बिना उत्तम कर्म करने से और विवेक उत्पन्न किए बिना विद्या पढ़ने से परिणाम में सिर्फ़ श्रम ही हाथ लगता है और कुछ हाथ नहीं आता। विषयों की संगति से संन्यासी, बुरी सलाह से राजा, मान से ज्ञान, मदिरा से लज्जा, मदिरा पान से लज्जा, नम्रता के बिना प्रीति और मद से गुणवान शीघ्र नष्ट हो जाते हैं। इस प्रकार की नीति मैंने सुनी है। राजनीति बिनु धन धन बिनु धर्मा, हरि समर्पे बिनु सतकर्मा, विद्या बिनु विवेक उपजाए, श्रम फल पढ़े किए अरुपाए, संगत जति कुमंत्र ते राजा, मानत ज्ञान पान ते लाजा, प्रीति प्रणय बिनु मद ते गुनी, नासही बेग नीति अस सुनी। इसके बाद वह यह कहकर कि शत्रु रोग, अग्नि, पाप, स्वामी और सर्प को छोटा नहीं समझना चाहिए, अनेक प्रकार से विलाप करने लगती है। रिपुरुज पावक पाप प्रभु, अहि गनीय न छोट करी, अस कही विविध विलाप करी लागी रोदन करना। शूर्पणखा की इस सीख और फटकार में जन सुलभ नीति वचन के अतिरिक्त दो बातें स्पष्टतः राजा के लिए निर्देशित हैं। एक यह कि नीति के बिना राज्य का कोई औचित्य नहीं है तो दूसरा यह कि बुरी सलाह से राजा का नाश कोई टाल नहीं सकता। नीति न हो तो राज्य अराजक होता है। तब शासक किसी भी तरह अपने विलास को मुख्य ध्येय मानता है और हर तरह के कपट कर लोगों को भरमाकर राज करना ही अपना कर्तव्य समझता है। उसमें कोई स्वप्न नहीं होता, न कोई आकांक्षा होती है कि वह अपने पद और दायित्व को समझ सके। उसे चाटुकारों का साथ होता है जो उसकी व्यर्थ प्रशंसा करते रहते हैं और वही सलाह देते हैं जो उसके अहं को तुष्ट कर सके।
ऐसी अनीति के साथ राज्य करने वाले चाहते भी नहीं कि कोई अच्छी सलाह देकर उसकी चिंता बढ़ाए या उसके विलास में बाधक बाधक बने। फिर तो वह राजा व्यसनी होगा, धर्म से धन हड़पेगा, विवेक रहित निर्णय लेगा, अपने अहंग में चूर रहेगा और राज्य की रक्षा और कोष की चिंता से विरत रहेगा। अगर वह राज्य का हित चाहेगा और कोष की चिंता करेगा तो उसे हमेशा यह भय रहेगा कि कोष प्रजा की धरोहर है और राज्य भी उसी का है, तब उसे नीति माननी होगी। ज़ाहिर है जो राजा ऐसा न होगा, उसका नाश तो निश्चित ही है। आप तथा कथित प्रजातांत्रिक देशों को देखें, जिनके संविधान लोक कल्याणकारी राज्य के सपने दिखाते हैं, समता, समानता और न्याय की विरुदावलियाँ गाई जाती हैं, पर चुने हुए प्रतिनिधियों से लेकर शासक तक में राजकाज की नीति, आदर्श, सेवा भाव, स्वप्न और समरसता का लेश भी नहीं दिखाई देता। स्थिति यह बनती है कि ऐसे शासक चाटुकारों की मंडलियाँ बनाकर अपनी प्रशंसा में मुग्ध हो रहते हैं और मंडलियाँ उनका कीर्तन कर उन्हें नित नित नए विशेषणों शासक बनकर प्रजा पर उपकार कर रहे हैं। सदियों बाद शासन का तंत्र भले राजतंत्र से प्रजातंत्र में बदल गया हो, पर राज्य संचालन के विधान और उसके आदर्श नहीं बदले हैं। यही, यहीं आकर हम तुलसीदास जब वे राजनय को राजधर्म से जोड़ते हैं और राजा को प्रजा के प्रति उत्तरदायी बनाते हैं, वे राजा में पाप बोध उपजाकर भयाक्रांत करते हैं। जय राजा प्रिय प्रजा दुखारी, सो नर अवसु नरक अधिकारी। प्रजा के दुखी होने से राजा को अवश्य ही नरक मिलेगा। यह कहते हुए तुलसीदास राजतंत्र की व्यवस्था में भी प्रजा के प्रति उत्तरदायित्व का अभाव अपनी संकल्पना के अंतर्गत लाते हैं। राजतंत्र में राजा तो अपने पिता से राज्य पाता है, राज तो उसे उत्तराधिकार में मिलता है, उसका उत्तरदायित्व तो सिंहासन के प्रति है, पिता के प्रति है। प्रजा यहाँ कहाँ से आ गई? यहीं तुलसीदास अपने होने को सिद्ध करते हैं। वे एक कवि और भक्त भर नहीं हैं, एक युग प्रस्तावक, दार्शनिक और युग चेता विचारक भी हैं। उन्हें लोकनायक यूँ ही नहीं कहा, कह दिया गया है। यद्यपि यद्यपि कि राजतंत्र में राजा को राज्य पिता के उत्तराधिकार के रूप में मिलता है, पर वे यह नहीं मानते कि राज्य राजा की बपौती है, वह अंततः प्रजा की है। राज्य की धरती, संपदा, प्रकृति, वनस्पति, जो कुछ भी है वह प्रजा का है। उसके दिए हुए कर से राज्य का कोष बनता है, उसके श्रम से राज्य की समूची गतिमती है। ऐसे में तुलसीदास यह क्यों मान लें कि राजा अपनी प्रजा के प्रति उत्तरदायी न हो, वह अनीति करे और जनता करबद्ध हो, उसकी यश गाथा गाए।
वह उसे मर्यादा में बांधते हैं, उसमें भय पैदा करते हैं और उसे समझाते हैं कि यही वह मार्ग है जो तुम्हारे लिए यथेष्ट है। अगर इस पर नहीं चलते तो मरोगे, कोई शक्ति तुम्हें बचा नहीं सकती। तुलसीदास का राजधर्म किसी भी राज्य व्यवस्था का आदर्श हो सकता है, उसे हम प्रजातांत्रिक व्यवस्था पर भी लागू करके देख सकते हैं। यह तुलसी की दूरदृष्टि और प्रखर राजनीतिक दृष्टि न कहें तो क्या कहें कि उन्होंने राजतंत्र में भी प्रजातंत्र के आधार सूत्रों को पहचान लिया था। राजधर्म से ही संबंधित एक एक प्रसंग मंदोदरी द्वारा रावण को समझाने का है, उसे भी देखना चाहिए। जब समाचार मिलता है कि राम की सेना समुद्र के पार आ गई है तो मंदोदरी को बहुत चिंता होती है। वह तरह तरह से रावण को समझाती है और कहती है कि सीता को लौटा देने में ही भलाई है। वह सीता तो आपके कुल रूपी कमल के वन को दुख देने वाले वाली जाड़े की रात्रि के समान है। सुनिए, सीता को लौटाए बिना शंभु और ब्रह्मा भी आपका भला नहीं कर सकते। तब कुल कमल विपिन दुखदाई, सीता सीत निशा सम आई। सुनो नाथ सीता बिन दुइन हित न तुम्हार शंभु कीन है वह खल हंसा और डींगे मारता हुआ अपने दरबार में आया। वह जब शत्रु सेना के आने पर मंत्रियों से सलाह माँगता है तो चाटुकार मंत्री हंसने लगते हैं और कहते हैं, जीते हु जीते हु सुरासर तब शमनाही नर बानर के ही लेखे माही। जब सुर असुर को बिना श्रम किए जीत लिए, तब फिर मनुष्य और बानर किस गिनती में जो चिंता करनी चाहिए? यह रावण के भय से उपजी हुई बात थी जो सभासदों ने कही थी। वे जान चुके थे कि शत्रु सेना का एक बानर ही पूरी लंका को जला गया था, पर वे सच कहकर प्राण का संकट क्यों उपस्थित करें? इसी पर तुलसीदास ने यह नीति वचन कहा। सचिव वैद गुरु तीन जो प्रिय बोल भय आस, राजधर्म तन तीन कर हो बेगी नाश। यानी मंत्री, वैद्य और गुरु यदि अप्रसन्नता या भय से, लाभ की आशा से हित की बात न बोलकर चाटुकारिता करने लगते हैं तो राज्य, शरीर और धर्म तीनों का शीघ्र ही नाश हो जाता है। राजधर्म यह कहता है कि राजा को प्रिय अप्रिय की चिंता किए बिना अपने और राज्य के हित की बात सुननी चाहिए। जो राजा गलत निर्णय करके भी असहमतियों को जगह नहीं देता और उस पर विवेकपूर्ण ढंग से विचार नहीं करता, उसे नष्ट हो जाने से कोई रोक नहीं सकता। उसे विभीषण समझाते हैं, माल्यवान समझाते हैं और बार बार मंदोदरी समझाती है, पर वह अपने सा, साथ समस्त प्रजा को ले डूबना चाहता है और इसीलिए अहंकार में वह किसी की नहीं सुनता। मंदोदरी तो यहाँ तक कहती है कि उसी के साथ बैर करनी चाहिए जिससे बुद्धि और बल के द्वारा जीता जा सके। नाथ बैरु कीजे ताही सो, बुद्धिबल सकिय जीत जाही सो। रावण की पराजय और अंत चाहे उसके दुष्कर्मों का परिणाम हो।
वो अंततः उसके द्वारा राजधर्म की अवज्ञा ही था। उसने अपनी व्यक्तिता, व्यक्तिकता को अपने अहंग से तुष्ट करना चाहा, प्रजा की अवहेलना की, अपने दायित्व को भुला दिया और अनीति को श्रेयस्कर मान नीति और राज मर्यादा की उपेक्षा की। परिणाम सामने आया तो सामने मृत्यु ही थी और समस्त कुल का विनाश। तुलसीदास की लोकसत्ता राजधर्म की अवहेलना की अनुमति नहीं देती। वह राजा से वचन चाहती है और उस वचन पर टिके रहने की मांग भी करती है। कोई राजा हो गया हो तो वह प्रभु या परात्पर नहीं हो जाता और नहीं उसे अधिकार मिल जाता है कि अपनी तुच्छ ऐषणाओं के लिए वह समूचे राज्य और प्रजा को संकट में डाल दे। इसीलिए वे जब राम को आदर्श राजा की तरह रखते हैं तो दिखाते हैं कि उनको प्रजा से कितना प्यार है और अपने आचरण से वह यह सिद्ध भी करते हैं कि एक राजा के रूप में उनकी निजता के लिए कोई जगह नहीं है, राजधर्म सर्वोपरि है। प्रजा एकमात्र ध्येय है जिसके हित की कामना करना और उसकी प्रसन्नता बनाए रखना ही उसका कर्तव्य है। वे राजा राम समस्त नगरवासियों को संबोधित करते हैं। क्षमा करें थोड़ा सा। हम्म। वे राजा राम समस्त नगरवासियों को संबोधित करते हैं और कहते हैं, मेरी बात सुनिए, यह बात मैं हृदय से कुछ ममता लाकर नहीं कहता, न अनीति की बात कहता हूँ और न इसमें कुछ प्रभुता ही है, इसलिए संकोच और भय छोड़कर ध्यान देकर मेरी बातों को सुन लीजिए। और यदि आप, आपको अच्छी न लगे तो उसके अनुसार है, वही मेरा प्रियतम है जो मेरी आज्ञा माने। हे भाई, यदि मैं अनीति की बात कहूँ, सुनहु सकल पुरजन मम बानी, कहूँ न कछु ममता और आनी, नहीं अनीति नहीं कछु प्रभुताई, सुनहु करहु जो तुम्हें सुहाई, सोई सेवक प्रियतम मम सोई, मम अनुशासन माने जोई, जो अनीति कछु भाखों भाई, तो मोहि बरजहु भय बिसराई। इसके बाद राम पुरजनों से परमार्थ की बातें कहते हैं और मनुष्य योनि की दुर्लभता बताकर तुच्छ स्वार्थों से ऊपर उठकर दुर्गुणों से दूर रहने की सीख देते हैं। यह सीख उतनी महत्वपूर्ण हो या न हो, महत्वपूर्ण राम की प्रजा वत्सलता है। प्रजा को इतना मान देना कि उनके बीच उपस्थित होकर संवाद करना और यह भी कहना कि जो ठीक लगे वह मानो और जो कुछ अनुचित लगे उस पर बिना भय के टोको कि आपकी यह बात अनुकूल नहीं है। वे अपने सेवक को ही प्रियतम कहते हैं। यह प्रजा वत्सलता ही तुलसीदास के राम राजधर्म का काम में है जो वे राजा में चाहते हैं।
ताकि उनकी लोक सत्ता उस प्रजा को सर्वतोमुखी विकास की ओर ले जाए, उसे नैतिक बनाए, उसमें प्रेम का संचार करे, जो उसका राजा हो। यह तुलसीदास की लोक व्यवस्था अभिहित लोक धर्म का राजधर्म है, जो शासन के लिए आज भी एक काम या आदर्श की तरह है। इस प्रकार हम देखते हैं कि तुलसीदास के मानस में जहाँ लोक व्यवहार की प्रासंगिक शिक्षाएँ मिलती हैं, वहीं परिवार संबंध और मित्रता के अनुपम आदर्श सामने आते हैं। लोक जीवन से अनुप्राणित अंकनों में जहाँ हम तुलसी की किसान चेतना की नाना छवियों को देखते हैं, वहीं उनकी लोक सत्ता के राजधर्म को समझ पाते हैं। एक विराट लोक की उपस्थिति हमें चकित करती है और हम पाते हैं कि मानस के प्रायः सभी प्रसंगों और दृष्टांतों में लोक जीवन तथा लोक के गहरे अनुभवों को अभिव्यक्ति मिलती है। तुलसीदास का लोक मन समस्त आगत विगत का परीक्षण करता हुआ एक ऐसी व्यवस्था को प्रस्तावित करता है जिसमें समस्त जीवन, चाहे वह मनुष्य का हो, चाहे पशु पक्षियों का हो, चाहे प्रकृति और वनस्पतियों का हो, भारतीय लोक की कौटुंबिक कामना के अनुसार सुरक्षित, संवर्धित और विकसित हो, इसमें सबकी जगह हो, जिसमें कोई भेदभाव न किया जाए। उनका सुराज ही वस्तुतः इस लोक की पुनर्स्थापना है, जिसकी लोक व्यवस्था में राजधर्म को वे नीति सम्मत बनाते हैं।